Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, एक मेजर अपडेट में भारत ने बंद कर दिया है रावी नदी के प्रवाह को Pakistan की ओर, यानी अब रावी नदी का पानी Pakistan नहीं जाएगा और इस पानी का इस्तेमाल किया जाएगा जम्मू कश्मीर और Punjab में इरिगेशन के लिए। साथ ही it will help in generation of electricity also. So क्यों ऐसा किया जा रहा है, कैसे ऐसा किया जा रहा है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं विद दी भारत ने रिपोर्टेडली स्टॉप कर दिया है flow of Ravi river water to Pakistan, और ये किया गया है जब शाहपुर कंडी का जो प्रोजेक्ट है, जो बराज है, उसका काम कंप्लीट हो गया है। This barrage is basically a major irrigation and hydro electric project जो कि बॉर्डर करता है Punjab और जम्मू कश्मीर को। तो बेसिकली अभी जो पानी होगा इसका इस्तेमाल किया जाएगा दोनों ही जगहों पे, जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी में और Punjab में, for irrigation, and it will help in generation of hydro electricity also. और इसी के साथ अब ये पानी Pakistan तक नहीं जाएगा, इसको बंद कर दिया गया है। नाउ इस मल्टीपर्पज डैम के कंप्लीशन के साथ ही, जिसकी कॉस्टिंग है 3300 करोड़ रुपए, यहाँ पर मैं बता दूं अराउंड 1100 क्यूसेक का इरिगेशन वाटर है जो कि डाइवर्ट किया जाएगा जम्मू कश्मीर को, वहीं 5000 क्यूसेक का पानी जो है वो Punjab को डाइवर्ट किया जाएगा। इसके अलावा ये जनरेट करेगा लगभग 206 मेगावाट Electricity भी। चलिए अब थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। तो अ, 2016 के उरी हमले और उसके बाद 2019 में पुलवामा अटैक्स के बाद ही भारत सरकार ने अपनी जो मंशा थी to stop sharing of water flowing to Pakistan, वो क्लियर कर दी थी। उस समय जो मिनिस्टर थे वाटर रिसोर्सेज के, नितिन गडकरी जी, उन्होंने इसको लेकर अपनी जो इंटेंशंस हैं वो बिल्कुल साफ-साफ व्यक्त की थी। 2018 में ये प्रोजेक्ट एक्चुअली 1995 में शुरू हुआ था, उसके बाद फॉर लॉट ऑफ रीजंस बहुत सारे हर्डल्स इसमें आए तो ये बंद रहा। 2018 में इसको फिर से स्टार्ट किया गया था after clear clearance and all, सारे हर्डल्स को क्लियर करके। और 2019 में पुलवामा अटैक के बाद मंशाएं बिल्कुल क्लियर हो गई थी भारत सरकार की तरफ से कि अब हम पानी का जो फ्लो है Pakistan में बंद कर देंगे, अब हम आ, मतलब शेयरिंग नहीं करेंगे, स्पेशली रावी के पानी की, जिसके लिए अलग-अलग प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे थे। उसी में से एक प्रोजेक्ट है आपका शाहपुर कंडी वाला प्रोजेक्ट। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, उन्नीस, 2019 में ही ये इंटेंशंस क्लियर थी। अब ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया है, जिसके साथ पानी का फ्लो वहां पर बंद कर दिया गया है ऑफ रावी रिवर। चलिए इसके बारे में और ज्यादा डिटेल में बात करते हैं, but before moving forward this is my small introduction. दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जिसका आप, जिस पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी सभी क्लास की अपडेट, शेड्यूल्स, पीडीएफ्स के लिए। इसके अलावा this is a special code for special access, ताकि आप अनलॉक करें एक्सक्लूसिव कंटेंट को हमारे प्लेटफॉर्म पर। साथ ही इस कोड के साथ आपको 35% का डिस्काउंट मिल जाता है हमारे सब्सक्रिप्शंस पर।
अगर आप जाना चाहते हैं तो ऑफलाइन सेंटर्स जो हैं हमारे करोलबाग और मुखर्जी नगर में, जहाँ पर कुछ कोर्सेज चल रहे हैं 2025-26 के लिए, अभी जाइए, सेंटर विजिट कीजिए। ये कोड यूज़ कीजिएगा तो आपको 35% तक का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा आपके कोर्स पे। इसके अलावा कोई भी जानकारी के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। सिमिलरली यूपी में प्रयागराज में भी एक सेंटर हमारा शुरू हो गया है दोस्तों, जहां पर ना केवल आपको यूपीएससी की तैयारी करा रहे हैं बल्कि यूपी पीसीएस की भी तैयारी करवा रहे हैं at a very very nominal price, as you can see on your screen. यहाँ पर टेस्ट सीरीज भी चल रही है। कोई और जानकारी के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। सिविल लाइंस में ये सेंटर है प्रयागराज में, वहां जा सकते हैं या फिर गिवन नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं, according to official sources report, जो इरिगेशन और हाइडल पावर जनरेशन प्रोजेक्ट है, इसने बहुत सारे चैलेंजेस फेस किए हैं over the past thirty years, as I was telling you. However with the completion of this barrage, जो प्रोसेस है वाटर रिटेंशन का वो ऑलरेडी शुरू हो चुका है शाहपुर पर। मतलब यहाँ पर पानी अब रोकना हमने शुरू कर दिया है already. Now according to the Indus water treaty, एक बहुत ही महत्वपूर्ण ट्रीटी है, 1960 की ये ट्रीटी है indus water treaty, जिसमें वाटर शेयरिंग की बात हुई थी आफ्टर you know आज़ादी के बाद। अब नदियां हैं, नदियां तो सभी की हैं, अब भारत से होकर ये नदियां गुजर रही थी। इंडस वाटर, इंडस रिवर जो है और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो भारत से होते हुए Pakistan की तरफ जाती हैं। तो यहाँ पर Water Sharing के लिए एक ट्रीटी हुई थी which was Indus water water treaty. तो इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग भारत यूटिलाइज कर सकता है maximum amount of water from the Ravi river. कैसे कर सकता है, क्यों कर सकता है, इसके बारे में आगे मैं indus water treaty को थोड़ा ब्रीफली आपको समझाऊंगी। नाउ इससे पहले जो पानी था it used to flow from old Lakhanpur dam towards Pakistan, मतलब वो यहां से फ्लो होता था और Pakistan चला जाता था जो पानी था। अब इस पानी को इस्तेमाल किया जाएगा जम्मू कश्मीर में और Punjab में ही, अब इसको नहीं भेजा जाएगा। Basically it will be stopped now, it has stopped now, rather I would say it has stopped now. ठीक है, तो अब जैसे आप देख सकते हैं बॉर्डर पर ही है यहाँ पर, तो यहाँ और यहाँ यूज होगा, हम नहीं भेज रहे हैं Pakistan पानी अब रावी का, ये क्लियर कर दिया गया है। शाहपुर कंडी प्रोजेक्ट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो इसका जो फाउंडेशन स्टोन था it was laid down by our former prime minister PV Narasimha Rao ji 1995। लेकिन बहुत सारी दिक्कतें आई, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स, बहुत सारे you know issues यहाँ पर हुए, बहुत सारे डोमेस्टिक डिस्प्यूट्स यहाँ पर हुए between the government of J and K and Punjab, क्योंकि बॉर्डर एरिया में है ये। लेकिन जो काम था इसका इन डिस्प्यूट्स के चलते सस्पेंड हो गया बहुत सालों के लिए, until prime minister Narendra Modi came back. और उसके बाद पीएम मोदी के साथ union minister of state doctor Rajendra Singh ने इंटरवीन किया इसके लिए, और इसके बाद 2018 में इस प्रोजेक्ट का काम रिज्यूम किया गया। ठीक है, साढ़े चार, साढ़े चार, पाँच साल ये बंद रहा था, जिसके बाद से अभी कंप्लीट होने के बाद ये आपके सामने मैंने बता ही दिया कि अब फिलहाल पानी Pakistan नहीं भेजा जाएगा रावी का। Now indus water treaty को थोड़ा ब्रीफली समझ लेते हैं। तो indus water treaty जो है It was signed in 1960 between India and Pakistan. Bharat और Pakistan के बीच में इस ट्रीटी साइन की गई थी और इसका उद्देश्य था बेसिकली कि जो रिवर इंडस है, इंडस जो नदी है और उसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज, ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं इनके पानी का जो फ्लो है उसको कैसे दोनों देश यूटिलाइज करेंगे। ठीक है, ये एक मेन मुद्दा था, इसी के लिए ट्रीटी साइन की गई थी। यहाँ पर वर्ल्ड बैंक ने इसमें नेगोशिएशंस कराई थी, World Bank was a representative here, और लगभग आठ सालों तक नेगोशिएशंस के बाद ये ट्रीटी फाइनलाइज हुई थी। ठीक है ना, ये ट्रीटी है ये इंडस सिस्टम को दो भाग में डिवाइड करती है, एक भाग है ईस्टर्न रिवर्स और दूसरा है वेस्टर्न रिवर्स। ईस्टर्न रिवर्स में आती हैं हमारी सतलुज, ब्यास और रावी, ठीक, और वेस्टर्न में आती हैं इंडस, झेलम और चिनाब। तो जो ईस्टर्न रिवर्स हैं दे आर इंडियन रिवर्स, मतलब इनका पानी भारत इस्तेमाल करेगा पूरी तरह से अनइंटरप्टेड। वेस्टर्न रिवर्स का पानी Pakistan इस्तेमाल करेगा। लेकिन यहाँ पर भी हमारे लिए थोड़ा सा ये है कि क्योंकि इंडस जो है वो भारत से फ्लो करके जाएगी तो इसका कुछ पानी भारत भी इस्तेमाल करेगा। ऑलराइट, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि India get the unrestricted use over the eastern rivers, वहीं Pakistan को मिला वेस्टर्न रिवर्स का you know usage. यहाँ पर भारत ऑब्लिगेशन में है to let flow the western rivers unrestricted, मतलब इंडस, झेलम और चिनाब, इसमें हम रिस्ट्रिक्शंस नहीं लगा सकते हैं, लेकिन ये तीन नदियां हमारी हैं तो इसमें हम चीजें कर सकते हैं, जिसके जैसा कि मैं आपको बताऊंगी अभी आगे, और जो अभी आप देख भी रहे हैं यही हुआ है, इसी वजह से पानी नहीं जाएगा Pakistan. नाउ इंडस क्योंकि भारत से फ्लो करती है तो जो हमारे देश को यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट का पानी इस्तेमाल करने के लिए परमिशन दी गई थी for this kind of purposes like irrigation, power generation and transport purposes. ठीक है ना, जो प्रोविजन थे ट्रीटी के उसमें अस्सी प्रतिशत पानी जो था, शेयर जो था पानी का, वो Pakistan के पास गया, which is about 135 million acre feet, while India was left with rest 33 million acre feet of और 20% of water for its usage of the Indus River. Now अब हमने क्या किया, ओवर द ईयर्स जिस तरह के संबंध Pakistan के साथ हमारे रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए, और रीसेंट टाइम्स में पिछले कुछ सालों से जो कुछ भी हुआ है, मतलब जो कुछ भी हुआ है, it can be, there are lot of things, there are lot of things, Mumbai हमले हो या पार्लियामेंट पर हमला हो, उसके बाद उरी अटैक्स हैं, उसके बाद you know Pulwama attacks हैं, उसके बाद बहुत कुछ बहुत कुछ हुआ है। उन सबके बैकग्राउंड में और प्लस इन रिवर के पानी को सही तरीके से यूटिलाइज करने के लिए भारत ने एलोकेट किए, भारत एलोकेशन किया, मतलब ताकि एक्सक्लूसिवली यूज किया जा सके इस पानी को। तो हमने कंस्ट्रक्ट किया भाखड़ा नांगल सतलुज पर, पोंग और पांडो डैम ब्यास पर, जैसा कि आप देख रहे हैं, this is Bhakra Nangal, this is Pong dam, ठीक है। इसके अलावा थियन रंजीत सागर रावी पर, ये यहां पर है।
here, here, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ये हमने कंस्ट्रक्ट किए डैम्स जिससे कि पानी का इस्तेमाल हमारे यहाँ ही हो, हम कहीं और इस पानी को भेज ही नहीं रहे हैं, क्योंकि ईस्टर्न रिवर्स है, हमारी नदियां हैं, ठीक है। अब इन स्टोरेज, ये जो हमने डैम्स बनाए, इनके साथ साथ along with few other works like Beas Sutlej link, Madhopur Beas link, Indira Gandhi नहर प्रोजेक्ट एटसेट्रा, इन सबके द्वारा भारत बेसिकली यूटिलाइज करता है लगभग 95% of the waters of eastern rivers. मतलब 95% पानी तो हम ऑलरेडी यूज कर ही रहे थे, सिर्फ 5% पानी which is around 2 MAF, ये पानी एनुअली जा रहा था रावी की तरफ से। It was basically flowing to Pakistan below Madhopur, इस यहां से यहां से होते हुए ये Pakistan जा रहा था। अब हमने ये जो डैम यहाँ पर कंस्ट्रक्ट कर दिया, ये शाहपुर कंडी जो ये जो ये तो प्रोजेक्ट है, इससे अब ये पानी का फ्लो यहीं रुक जाएगा और जो बचा हुआ पाँच परसेंट भी पानी था ना रावी का, वो भी अब Pakistan नहीं जाएगा। So this is how we have stopped you know the flow of Ravi river water to Pakistan now. I hope आपको ये ठीक से समझ में आया हो, आपको पूरी क्लैरिटी इसकी मिल गई हो। दोस्तों Unacademy ऑफलाइन सेंटर्स के फीचर्स की मैं बात करूं तो आपको डेमो क्लासेस मिलती हैं फ्री यहाँ पर, और ऑफलाइन करंट अफेयर क्लासेस मिलती हैं, one on one mentorship, educated doubt solving session, free magazine, library and wifi facility भी आपको हमारे सेंटर्स पर मिल जाती है। अगर कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं तो आप सेंटर विजिट कर सकते हैं, दिल्ली में मुखर्जी नगर और करोल बाग में, और यूपी में प्रयागराज में सिविल लाइंस। चलिए, that will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.